हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को CISF head constable ministerial नई वाली भर्ती 540 पदों पर जो चल रही है उसके फिजिकल के बारे में कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, जो इन दिनों काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। जैसा कि आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि इस नोटिस का क्या मतलब, आखिर में फिजिकल 30 जनवरी से अगर होंगे तो एडमिट कार्ड अभी तक क्यों नहीं जारी हुआ। देखिए दोस्तों, पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप मैं इन्फॉर्म करूंगा कि आपके फिजिकल होंगे कि नहीं, और अगर नहीं होंगे तो आखिर में कब होंगे आपके फिजिकल, इसके अलावा आपका एडमिट कार्ड कब जारी होगा। तो बने रहिए दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। ये जो नोटिस है दोस्तों, कुछ लोगों को लग रहा है कि फेक था, लेकिन दोस्तों ये नोटिस फेक नहीं था। अगर फेक होता तो एक आध पेज का नोटिस आया होता, लेकिन दोस्तों पूरा आंकड़ा आया है कि कितने स्टूडेंट इसमें शामिल होंगे फिजिकल के लिए। सारा डिटेल दोस्तों इस नोटिस में जो कुछ भी बताया गया था वो सही था, बट दोस्तों आपके फिजिकल किन्हीं कारणों बस हंड्रेड परसेंट पोस्टपोन कर दिए गए हैं, इसमें दो शक नहीं है। आपके फिजिकल तीस जनवरी से नहीं कंडक्ट कराए जाएंगे। आखिर में तब कब कंडक्ट कराए जाएंगे और कब आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे। देखिए दोस्तों, अभी फिलहाल ये इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि जीडी कांस्टेबल की पेपर के बाद ही आपके फिजिकल स्टार्ट होंगे। फरवरी के लगभग आप लोगों के एंड में या फिर 20 फरवरी के बाद ही आपके फिजिकल अब स्टार्ट होने की इन्फॉर्मेशन मिल रही है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात किया जाए कि कब से आपके एडमिट कार्ड जारी हो सकते हैं और आपका कब आएगा फुल शेड्यूल फिजिकल का ऑफिशियल वेबसाइट पर, क्योंकि ये तो सर्कुलर था। देखिए दोस्तों, इसी मंथ के एंड तक आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस मिल जाएगा आधिकारिक वेबसाइट पर, जिसमें सब कुछ मेंशन रहेगा कि किस तरीके से आपके फिजिकल कंडक्ट कराए जाएंगे और कितने स्टूडेंट हैं। अगर आपके फिजिकल दोस्तों मान लेते हैं कि 25 फरवरी या फिर 20 फरवरी के आसपास कंडक्ट कराए जाएंगे, तो लगभग 7 से 8 फरवरी तक आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे और आप लोगों को ये पता चल जाएगा कि कहां पर किस तरीके से फिजिकल देने जाना है। इसके अलावा दोस्तों ये भी मैं बता दूं, फिजिकल कोई टफ नहीं होता है। आप लोग डॉक्यूमेंट वगैरह अपना रेडी रखिए, जैसे ही आपके एडमिट कार्ड आएंगे आप लोग फुल रेडी होकर अपना पहुंच जाइएगा। कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे।